Hello friends, welcome to my study feed of physical education channel. दोस्तों, Research in Physical Education यानी कि शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान से रिलेटेड यह सातवां वीडियो है, यह लास्ट वीडियो है। दोस्तों, एक से लेकर सात वीडियो जो है ये सातवां है, इससे पहले छः अपलोड हो चुके हैं। तो सात वीडियो मैंने जो अनुसंधान, जो शारीरिक शिक्षा में Research से रिलेटेड क्वेश्चन था सभी इसमें आ जाते हैं, तो इससे बाहर आपका नहीं पूछेगा। अब जो है नेक्स्ट जो है मैं दूसरे टॉपिक पे वीडियो लाऊंगी, यूथ कंपटीशन से ही मैं अभी रिवीजन करा रही हूँ। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। डेली बेसिस आप बने रहिए। आ-, आज के सेशन में ओनली दस क्वेश्चन है, इसलिए दसों क्वेश्चंस को देखिए, इसको छोड़कर मत भागिएगा, थोड़ा ही समय लगेगा। तो क्वेश्चन नंबर वन है, बंद प्रश्नावली में पूछे गए प्रश्नों के लिए किस प्रकार का उत्तर अपेक्षित होता है? तो इस प्रकार के क्वेश्चंस के लिए What type of answer expected for the questions asked in a closed questionnaire? तो दोस्तों, बंद प्रश्नावली में पूछे गए प्रश्नों के लिए किस प्रकार का उत्तर अपेक्षित होता है? तो इस प्रकार के लिए हम संक्षिप्त उत्तर को हम अपेक्षित करते हैं, संक्षिप्त उत्तर, शॉर्ट रिस्पॉन्स को। क्वेश्चन नंबर टू है, शोध में परिकल्पना का क्या अर्थ है? What is the meaning of hypothesis in research? तो शोध में परिकल्पना का अर्थ होता है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन राइट हो जाएगा ए, जैसे कि आपका हो जाएगा बौद्धिक अनुमान, टू है प्रतिभापूर्ण अनुमान और बुद्धिमत्तापूर्ण अनुमान। ये शोध में परिकल्पना का अर्थ होगा, जबकि नकारात्मक अनुमान नहीं होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। यानी कि दोस्तों जो शोध यानी Research होता है उसमें परिकल्पना यानी कि हाइपोथेसिस का अर्थ बौद्धिक अनुमान यानी इंटेलिजेंस जज, प्रतिभापूर्ण अनुमान ब्रिलियंट गेस, अब बुद्धिमत्तापूर्ण अनुमान इंटेलिजेंस गेस होता है। परिकल्पना किसी भी अनुसंधान प्रक्रिया का दूसरा महत्वपूर्ण स्तंभ होता है, याद रखिएगा। इसका तात्पर्य है कि किसी भी समस्या के विश्लेषण और परिभाषीकरण के पश्चात उसमें कारणों तथा कार्य कारण संबंध में पूर्व चिंतन कर लिया जाता है, कर लिया गया है। अर्थात अमुक समस्या का यह कारण हो सकता है, यह निश्चित करने के लिए के पश्चात उसका परीक्षण प्रारंभ होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्न में कौन सा एक शोध उपकरण नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे स्टॉप वॉच है, वीडियो कैमरा है, प्रश्नावली है। प्रश्नावली तो जरूरी होता है, प्रथम होता है। तो ये तीनों शोध, अ, शोध यानी Research के उपकरण है, Research इंस्ट्रूमेंट है, बट सर्वेक्षण यानी जो सर्वे है ये नहीं है, क्योंकि सर्वे जो है इसके अंतर्गत नहीं आता है।
क्वेश्चन नंबर फोर है, एक गुणात्मक अनुसंधान प्रश्न होता है। और क्वालिटी Research क्वेश्चन इज, तो क्या होता है एक क्वालिटी Research क्वेश्चन? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, एक और टू, यानी कि प्रायः मुक्तोत्तर प्रश्न होता है। It is usually an open ended questions होता है, जो गुणात्मक अनुसंधान यानी कि क्वालिटी Research वाले क्वेश्चंस होते हैं। एंड टू, इसे कुछ प्रक्रिया अथवा घटना जिसके बारे में खोज की, की जानी है संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, ask question about some process of phenomenon that is to be investigations gated. Question number five है, किसी जटिल घटना के स्वरूप को स्पष्ट करने के लिए जिस अनुसंधान में उपलब्ध जानकारी का गहन अध्ययन और मूल्यांकन शामिल होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे हम कहते हैं गुणात्मक अनुसंधान, क्वालिटी Research. ठीक है, क्वालिटी Research किसे कहते हैं? किसी घटना, जटिल घटना के स्वरूप को स्पष्ट करने के लिए अनुसंधान में उपलब्ध जानकारी का गहन अध्ययन और मूल्यांकन शामिल होता है, उसे हम गुणात्मक अनुसंधान, क्वालिटी Research कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अनुसंधान समस्या का पता लगाने के लिए मार्ग निर्देश में निम्न में से क्या नहीं देखना चाहिए? तो दोस्तों यहाँ पे क्या नहीं देखना चाहिए? तो यहाँ पे प्रभाव और कारण नहीं देखना चाहिए, मूल कारण और केवल प्रभाव नहीं ये देखना चाहिए। तो यहाँ पे प्रभाव और कारण नहीं देखना चाहिए। अनुसंधान समस्या का पता लगाने के लिए मार्ग निर्देश में प्रभाव और कारण नहीं देखना चाहिए। अनुसंधान दो शब्दों से मिलकर बना है। अनुसंधान का इंग्लिश शब्द है Research, जिसका री धन सर्च, यानी री मतलब पुनः, सर्च मतलब खोजना, पुनः खोजना, यानी कि जिस विषय वस्तु के बारे में पहले से खोजा जा चुका है उस विषय वस्तु के बारे में और गहन खोज करके उसके परिणामों को समाज के उपयोगी बनाना ही अनुसंधान यानी कि Research कहलाता है। समस्या एक ऐसा प्रश्नात्मक वाक्य या कथन है जो यह प्रश्न करता है कि दो या दो से अधिक चरों के मध्य कैसा संबंध है। तो समस्या और प्रश्न होना Research के लिए आवश्यक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, विश्वसनीयता को मापने की विभिन्न पद्धतियां हैं, इनमें से स्प्लिट हॉफ पद्धति से किसका माप किया जाता है? बाह्य संगति का, आंतरिक संगति का, बाह्य आंतरिक संगति का, न तो आंतरिक और न ही बाह्य संगति का। नहीं दोस्तों, इनमें से किसी का भी मापन नहीं किया जाता है।
तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ना तो आंतरिक संगति का और न ही बाह्य संगति का। विश्वसनीयता जो होता है, जैसे कि आप जानते हैं कि क्राइटेरिया फॉर गुड टेस्ट या परीक्षण के मूल्यांकन की कसौटी, अच्छे परीक्षण में आपके साइंटिफिक ऑथेंटिसिटी जो वैज्ञानिक प्रमाणिकता होती है उसके अंतर्गत reliability, validity, objectivity, norms, standard आते हैं। जो रिलायबिलिटी होता है आपका, यानी कि एक ही समूह पर बनाए गए परीक्षणों को एक से अधिक बार टेस्ट किया जाता है और बार बार परिणाम एक जैसा आए, यानी कि बार बार परीक्षण या टेस्ट लेने पर एक ही जैसा स्कोर प्राप्त होता है, तो उसे हम विश्वसनीयता या रिलायबल कहते हैं। यानी परीक्षण कभी भी कहीं भी कहीं कितनी बार भी आयोजित किया जाए परिणाम एक जैसा आए तो उसे हम रिलेबल कहेंगे। जो रिलेबिलिटी विश्वसनीयता होता है वो पांच प्रकार का होता है: test retest method, parallel form method, internal consistency method, split half method, Kuder Richardson method. तो दोस्तों जो स्प्लिट हाफ मेथड होता है जिसे हम हिंदी में अर्ध विच्छेदन विधि कहते हैं, तो स्प्लिट हाफ मेथड में परीक्षण को एक बार ही आयोजित किया जाता है। उसके बाद जो प्रयोज्य यानी सब्जेक्ट होते हैं उनको परिणाम के आधार पर मानक मानकर दो भागों में सम विषम में बांट दिया जाता है परिणामों को। पहले भाग में विषम संख्या वाले क्रमांक पर आने वाले सब्जेक्ट के परिणाम आते हैं और दूसरे भाग पर सम संख्या वाले क्रमांक आते हैं। फिर दोनों के मध्य कोरिलेशन निकाला जाता है और जो आता है उसी को हम कहते हैं स्प्लिट हॉफ मेथड। तो यहाँ पे जो किया गया है कि अनुसंधान के दौरान किसी समग्र पॉपुलेशन जनसंख्या के किसी गुण का पूर्ण मापन नहीं संभव नहीं होता है, इसलिए दोस्तों उसको मापने के लिए सैंपलिंग विधि प्रदर्शित किया जाता है। उदाहरण के तौर पर यदि हमें मानक तैयार करने हैं, यह प्रायोगिक दृष्टि से संभव नहीं है कि समग्र के सभी व्यक्तियों का मापन व परीक्षण किया जा सके। मान लीजिए बिहार की पूरी जनसंख्या का व्यक्तियों के मापन परीक्षण करना है, तो क्या ऐसा संभव है? नहीं। इसलिए ऐसा करने के लिए प्रतिदर्श यानी कि सैंपल का चुनाव किया जाता है। किसी एक क्षेत्र के लड़के लड़कियों या जो भी चीज़ें ज्ञात करना है उसको ले लेंगे, उसी के आधार पर पूरे बिहार की जनसंख्या से हम औसत निकाल करके प्राप्त करते हैं, इसे हम सैंपलिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, अनुसंधान प्रक्रिया में बहुत चरण होते हैं जिनमें से कुछ चरण हैं। तो दोस्तों इसमें से कुछ चरण हैं, जैसे कि आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पहले आपका हो जाएगा संगत साहित्य की हम समीक्षा करेंगे, उसके बाद समस्या का चयन करेंगे, फिर आंकड़ों का संग्रहण करेंगे, फिर लास्ट में विश्लेषण आता है, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, सही मिलान करना है आपको। इसमें से आप इसको मिलान सही कर लेंगे। मुझे आशा है कि आपने सही अनुमान लगाया होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप समझ सकते हैं हाइपोक्सिया जो है, जो शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है टिश्यूओं में, उसे हम हाइपोक्सिया कहते हैं। तो ए का क्या हो जाएगा दोस्तों? ए बी सी डी, तो ए का हो जाएगा आपका थ्री। ऑक्सीजन के अभाव को हम हाइपोक्सिया कहते हैं। बी है हाइपोकाइनेटिक। हाइपो मतलब कम होता है, हाइपर मतलब ज़्यादा होता है। तो कम मतलब अभाव, तो शरीर में क्रियाओं का अभाव, आप बहुत कम काम कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो उसे हम हाइपोकाइनेटिक कहेंगे। क्या कहेंगे? हाइपोकाइनेटिक। तो आपका हो जाएगा बी का वन, बी का हो जाएगा वन। उसके बाद आपका है इंसोमनिया। इंसोमनिया जो है अत्यधिक कार्य को कहते हैं, अत्यधिक कार्य करने को हम इंसोमनिया कहते हैं। तो सी का फोर हो जाएगा। एंड आपका एचिलिस टेंडनाइटिस, हमारे जो एड़ी के ऊपर, एड़ी के पास जो टेंडन पाया जाता है उसे एचिलिस टेंडन कहते हैं। शरीर की सबसे मजबूत टेंडन होती है। तो ये अत्यधिक कूदने से होता है, ठीक है, अत्यधिक कूदने से। तो डी का टू हो जाएगा। इस प्रकार यहाँ पे हो जाएगा three one four two, three one four two किसमें दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का। परीक्षण परिकल्पना, यहाँ पे आप भी आपको मिलाना है। तो परीक्षण परिकल्पना जो है एक प्रकार का परीक्षण, हम किसी एक, एक प्रकार का वैज्ञानिक विधि है, ठीक है। तो परीक्षण परिकल्पना क्या है? ए बी सी डी। तो परीक्षण परिकल्पना आपका वैज्ञानिक विधि है, तो ए का हो जाएगा टू। फिर निगमन विधि की खोज किसने किया था दोस्तों? तो निगमन विधि खोजा था अरस्तु ने, तो आपका हो जाएगा बी का फोर। फिर है आगमन विधि की खोज किसने किया था? फ्रांसिस बेकन ने किया था। आगमन विधि फ्रांसिस बेकन, तो सी का वन। हाइपोथेटिको निगमन विधि की खोज क्रिश्चियन हग-, हगनेस ने किया था, तो डी का थ्री हो जाएगा। इस प्रकार टू फोर वन थ्री आपका राइट आंसर होगा। Two four one three option number B यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो दोस्तों ये था दस एम सी के क्वेश्चन आपकी आज के सेशन में, छोटा सा ही वीडियो था ये आपका, जो research in physical education से रिलेटेड क्वेश्चन समाप्त हुए। एंड नेक्स्ट वीडियो में अलग टॉपिक पर लाऊंगी, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।